नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। देखिए, यूपी टेट फ़िलहाल कब होगा इसकी जानकारी किसी को नहीं है। सुपर टेट का क्या होगा ये भी किसी को नहीं पता, लेकिन आप लोगों को अपनी तैयारी बंद नहीं करनी है। यह मैं हर वीडियो में कहता हूँ और उसके पीछे रीज़न भी यही है, क्योंकि अगर सडनली कुछ भी डेट लग गई, कोई भी न्यूज़ आ गई या फिर एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया गया, फिर आपके पास रिवीजन तक का टाइम नहीं बचेगा। तो अपनी तैयारी कंटिन्यू रखिए। बाकी एग्ज़ाम अगर नहीं हो पाया तो पूरी खबर है सभी के लिए, क्योंकि एक लंबा गैप फिर से होगा और पता नहीं भर्ती कब आएगी। लेकिन आप सभी को पता है जो न्यू फ्रेशर्स हैं या फिर जिसने भी CTET का फॉर्म भरा है, तो CTET का एग्ज़ाम तो तय सीमा पर ही निश्चित है, जिसमें अभी तो फिलहाल कोई बदलाव नहीं है। उसके हिसाब से आपके पास एक महीने का समय भी अब नहीं बचा है। CTET बहुत जल्द ही होने वाला है। आपके एडमिट कार्ड भी आउट हो चुके हैं, बहुत से लोग डाउनलोड कर भी लिए होंगे। आप लोगों को अपने एग्ज़ाम डेट या सेंटर जो भी जैसा है आपको मिल गया होगा। अब बात करते हैं, पहली बार CTET जो है वो हो रहा है ऑनलाइन बेस्ड एग्जामिनेशन पर। यूपी में आज भी मेरे हिसाब से 70 से 80% बच्चे ऐसे हैं जो लोग ऑनलाइन एग्ज़ाम्स के लिए फ्रेंडली नहीं हैं, क्योंकि उन्होंने कभी एग्ज़ाम ऑनलाइन दिया ही नहीं है। जिन बच्चों ने बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रखी है वो डेफिनेटली इस चीज़ से यूज टू हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे ऑनलाइन एग्ज़ाम्स दिए हैं। बट बाकी एग्ज़ाम्स चाहे, चाहे कोई भी हो, उन लोगों ने, चाहे वो लेखपाल हो, पुलिस हो, ये सब आज तक ऑफलाइन ही होते आए हैं, तो लोग ऑफलाइन एग्ज़ाम्स के लिए यूज टू हैं। तो उन सभी के लिए मैं आप लोगों से एक सजेशन देना ये चाहूँगा, सभी को सजेशन देना चाहूँगा कि सबसे पहले एग्ज़ाम देने से पहले आप लोगों को ऑनलाइन फ्रेंडली होना चाहिए। अगर आप ऑनलाइन फ्रेंडली हो जाएंगे तो कम से कम आपके दो चार क्वेश्चंस तो सही है। लाइक होता क्या है कि हम कोई नई चीज़ को जब अटेंड करते हैं तो हम थोड़ा समय तो उसको समझने में लगा देते हैं। और आपको पता है CTET एक ऐसा पेपर है जो रटा वाला होता नहीं है, सारे नए क्वेश्चंस होते हैं, तो आप पढ़ते पढ़ते सर दर्द आप लोगों का हो जाता है, क्योंकि वो बहुत लेंदी पेपर हो जाता है। क्वेश्चंस इतने लेंदी लेंदी होते हैं और ऑप्शंस इतने करीब करीब के होते हैं कि उसको जज करने में टाइम निकल जाता है। इसीलिए जो CTET होता है वो पूरा अटेम्प्ट करने में हालत ख़राब हो जाती है सभी की, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट आप नहीं कर पाते हैं। फिर जब आप ऑनलाइन एग्जाम दे रहे हैं, जो कि पहली बार हो रहा है, तो, तो आप बिल्कुल पीछे रह जाते हैं। तो उसी के लिए मैंने ऑनलाइन एक टेस्ट लेने की शुरुआत करी है। यूपी टेट के लिए भी मैंने यही स्टार्ट किया था और करीब 10-12 बच्चे थे जिन्होंने वो चैनल, अ, मतलब सब्सक्रिप्शन ज्वाइन किया था। बट इस बार अभी मैं जो ये टेस्ट डाल रहा हूँ वो साइकोलॉजी के 30 क्वेश्चंस हैं। आप सभी लोग उसको चेकआउट करिए, वो ओपन है सभी के लिए, किसी के लिए कोई पैसा नहीं है। जो लोग, अ, सब्सक्रिप्शन वाले हैं वो भी दीजिए, जिनके पास नहीं वो भी दीजिए। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, वो गूगल फॉर्म्स पे एग्जाम है, आप जाके उसको दे सकते हैं। अब क्या इसी प्रकार से पेपर आएगा? तो नहीं, उनका सॉफ्टवेयर डिफरेंट होता है, बट फिर भी आप एग्ज़ाम देने के लिए फ्रेंडली हो जाएंगे ऑनलाइन बेस्ड पे। आपको कम से कम कुछ तो आइडिया लगेगा कि हाँ ऑनलाइन आता है तो आपको मैनेज कैसे करना है। क्वेश्चंस एक बार में सारे नहीं दिखते हैं, एक बार में एक ही क्वेश्चन दिखता है, सीधी सीधी बात है। तो जब आप एक ही बार में एक क्वेश्चन देखते हो और जब आप क्वेश्चन पेपर में सारे क्वेश्चन देखते हो तो वो दोनों का देखने का तरीका ही अलग होता है। जब एक क्वेश्चन दिखता है तो आप टोटली फोकस उस पर कर रहे होते हैं, लेकिन जब आपके सामने नीचे क्वेश्चन पेपर में लाइक पन्ने में चार क्वेश्चन होते हैं तो ऐसा होता है कि आपने पहला देखा नहीं जमा, तुरंत आप दूसरे पे कूद जाते हो। लेकिन ऑनलाइन एग्जामिनेशन में ऐसा नहीं है, वापस जाना फिर से आना वो एक बड़ा बवाल होता है। अब वो कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करेंगे वो तो कोई भी नहीं जानता इस बार, बट मैक्सिमम जो सॉफ्टवेयर सभी लोग यूज़ करते हैं मेरे हिसाब से तो CTET वाले भी वो यूज़ करने वाले हैं। तो मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगा सभी लोग डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, मतलब जहाँ पे नाम लिखा हुआ है कि ये एक कैप्शन दिया होता है उस पर क्लिक करेंगे, वो ड्रॉप डाउन में एक ब्लू ब्लू कलर का लिंक आएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो वो गूगल फॉर्म्स पे जाएगा जिसमें आपकी एक ईमेल आईडी मांगेगा और सामने थर्टी क्वेश्चंस आ जाएंगे। आपको तीसों क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपको आपका रिजल्ट भी मिल जाएगा। तो उससे दो फायदे होंगे, तीन फायदे होंगे मेरे हिसाब से। पहला फ़ायदा तो ये होगा कि आप ऑनलाइन एग्जाम्स के लिए फ्रेंडली हो जाएंगे, आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि अच्छा ऑनलाइन एग्जाम होता है, प्रेशर कैसे होता है, कैसे मैनेज करें, क्या करें, आपको एक आइडिया वो मिल जाएगा पहला। दूसरा जो फ़ायदा आपको मिलने वाला है वो फ़ायदा मिलने वाला है कि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। भाई आपने जो पढ़ा है क्या वाकई कुछ समझ पाए हो, CTET के स्तर पे खड़े हो पाए हो, तो आप दूसरा चीज़ हो जाएगा कि आप अपने खुद को चेक करोगे। और तीसरा सबसे बड़ा फ़ायदा होता है, देखिए ये है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, यहाँ पर पूरे प्रदेश से बच्चे जुड़े होते हैं, कोई कहीं से, कोई कहीं से, कोई कहीं से। वो जब पेपर अटेम्प्ट करेंगे तो आपको उनसे एक अपना आकलन लगाने में मदद मिलेगी कि आप कहाँ खड़े हैं। एग्ज़ाम कंपटीशन ही है, मतलब अगर आप कोई एग्ज़ाम देने जा रहे हैं और वहाँ पे कंपटीशन नहीं है, अगर आपको प्रतिस्पर्धा नहीं मिल रही, अपने से किसी से टक्कर नहीं मिल रही, तो वो एग्ज़ाम एग्ज़ाम नहीं होता। इसीलिए ये एग्ज़ाम ज़रूर दीजिएगा, ये टेस्ट ज़रूर दीजिएगा जो नीचे लिंक दिया हुआ है, तो आपको अपनी स्थिति मालूम चलेगी कि आप कहाँ खड़े हैं इस पूरे प्रदेश में। भले ही दस बीस तीस बच्चे ही एग्ज़ाम दें, उन तीस में, उन बीस में भी आपको अपनी जगह देखनी है कि आप कहाँ हैं। अगर आप उस दस बीस तीस में भी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं तो आपको सोचने की ज़रूरत है। अगर आप उनमें अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो आप में कम से कम ये है कि हाँ मैं कहीं ना कहीं सही रास्ते पर जा रहा हूँ या जा रही हूँ। तो सभी से रिक्वेस्ट है ज़रूर लिंक पे जाइएगा, पेपर दीजिएगा, आप लोग को पेपर क्वालिटी भी अच्छी लगेगी, क्वेश्चन शायद आप अच्छा कर पाएँ, अटेम्प्ट कर पाएँ, और अपना रिजल्ट जो आएगा बाद में रिजल्ट भी शो करूँगा किसने टॉप किया किसने नहीं। तो सभी लोग ज़रूर अटेम्प्ट करिए आके क्वेश्चंस। आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, और पेपर ज़रूर दीजिएगा क्योंकि आपको उससे ज़रूर हेल्प मिलेगी। लास्ट तक देखा, बहुत बहुत धन्यवाद। कंटेंट भी डाल रहा हूँ, पेपर भी डाल रहा हूँ, सब चीज़ों का मज़ा लीजिए और बस तैयारी करते रहिए। Thank you and have a nice day.